नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे Daily Current Affairs में 7th July 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPUSI, Delhi police and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग एग्जाम के जनरल अवेयरनेस के लिए यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं आज के नेशनल अफेयर्स में, राष्ट्रीय मामलों में प्रोजेक्ट बोल्ड। अब यहां पर बोल्ड क्या है? तो bamboos oasis on lands in drought, यानी मरुस्थलीकरण को कम करने और आजीविका और बहुविषयक ग्रामीण उद्योग को सहायता प्रदान करने के संयुक्त राष्ट्रीय उद्देश्यों की सेवा करने वाला एक अनूठा यह वैज्ञानिक प्रयास है। यानी इस प्रोजेक्ट को किसने शुरू किया है? It is a unique scientific effort by Khadi and Village Industries Commission, यानी KVIC ने इसे शुरू किया है। The project named bamboo oasis on lands in drought is a first of its kind exercise in India which has been launched by Vinay Kumar Saxena, Chairman KVIC। इन्हें भी याद रखेंगे। From the tribal village Lower Mandwa in Udaipur in Rajasthan. तो उदयपुर के राजस्थान डिस्ट्रिक्ट से यह आदिवासी गांव निचला मंडवा से शुरू किया गया है। यह उदयपुर, जिसे लेक सिटी भी कहते हैं, झीलों का शहर भी कहा जाता है, बहुत खूबसूरत शहर है राजस्थान का। तो यहाँ पर साइड में दिया भी हुआ है KVIC की स्थापना 1956 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके जो चेयरमैन हैं विनय कुमार सक्सेना हैं। तीन चार पॉइंट इसमें से आ रहा है निकलकर। तो 5000 सैम्पलिंग यानी 5000 पौधे हैं इसमें बांस के। तो इसमें जो है बांस की दो प्रजातियां हैं, बम्बूसा टुल्डा एंड बम्बूसा पॉलीमोर्फा। 25 बीघे यानी 16 एकड़ में खाली शुष्क ग्राम पंचायत भूमि में लगाए गए हैं। दस KVIC has created a world record for planting maximum number of bamboo saplings in a single day at one place. और दोस्तों यह जो बम्बूसा टुल्डा है इसका जो यूज होता है ये याद रखेंगे अगरबत्ती की तीलियों को बनाने में, जबकि बम्बूसा पॉलीमॉर्फा का उपयोग फर्नीचर और हस्तशिल्प वस्तुओं के निर्माण में किया जाता है। इस तरह से बांस का जो उपयोग है अगरबत्ती की तीलियां, फर्नीचर, हस्तशिल्प, संगीत वाद्य, कागज की लुगदी, मकान जो कच्चे मकान बनाए जाते हैं उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। और बांस के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान असम का है और विश्व में अगर बात की जाए तो वह चीन का है। अब बढ़ते हैं, central government create a separate ministry of cooperation for Realising the vision of सहकार से समृद्धि, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। सहकार से समृद्धि के विजन को साकार करने के लिए केंद्र सरकार ने अलग मंत्रालय ही बना दिया, सहकारिता मंत्रालय, या इसको सहायक मंत्रालय भी या सहयोग मंत्रालय कह सकते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, आज यह इस सरकार का फिर से विस्तार होने जा रहा है। नए मंत्री पद अपना जो है ग्रहण करेंगे, राष्ट्रपति उन्हें नियुक्त करेगा। तो इस तरह से उसके पहले ही सरकार ने एक और मंत्रालय को बना लिया है। तो this ministry will provide a separate administrative, legal and policy framework for strengthening the cooperative movement in the country. The government has said that in our country a cooperative based economic development model is very relevant, where each member works with a spirit of responsibility. तो इसलिए इसको अलग से इस मंत्रालय का गठन किया गया, याद रखेंगे। और यह सहकारी गतिविधियों को मजबूत करने के लिए अलग से प्रशासनिक, कानूनी और नीतिगत ढांचा उपलब्ध कराएगा। और इसके साथ-साथ यह आर्थिक विकास में भी मदद करेगा। The ministry will work to streamline processes for ease of doing business for cooperatives and enable development of multi state cooperatives. यानी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की प्रक्रिया को यह और आसान बनाएगा और इस तरह से भारत की अर्थव्यवस्था में इसका भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान होगा। इसलिए इस मंत्रालय का गठन किया गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंटरनेशनल अफेयर्स में। Rare earth mineral like lithium in Afghanistan attract China. यानी अफगानिस्तान को हम लोग खबरों में क्या सुनते हैं कि आज अफगानिस्तान में तालिबान ने यहां पर आतंकवादी अटैक किया है। तो इस तरह की खबरें सिर्फ और सिर्फ वहां अशांत क्षेत्र के रूप में उसे घोषित कर दिया गया है। लेकिन उसी के बीच एक अच्छी खबर आ रही है, बहुत सारी संभावनाएं लिए हुआ है अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान में बहुत सारे खनिज के पाए जाने की चर्चा है। ऐसे में चीन भी अपनी ललचाई निगाहें इस पर केंद्रित कर रहा है। तो द नेबरिंग कंट्री, ये हमारे पड़ोस में ही है। अगर हम बात करें तो 108 किलोमीटर की सीमा है भारत का जो पाक अधिकृत कश्मीर क्षेत्र है। तो this neighbouring country of India has hidden treasure, छुपा हुआ खजाना है, जिसके लिए आने वाले समय में दुनिया भर के मुल्क इसकी तरफ आकर्षित होंगे। In fact during the collision of the Indian subcontinent with Asia, the vast reserves of rare mineral present on the earth went to Afghanistan region. तो यहां पर दरअसल भारतीय उपमहाद्वीप के एशिया से टकराने के दौरान धरती पर मौजूद दुर्लभ खनिजों का विशाल भंडार अफगानिस्तान में पहुंच गया। तो यह बात आप लोग समझिए इसको, जैसे कि हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई, दो प्लेटों के टकराने से हुई। हाँ, तो इसमें क्या हुआ था, Eurasian plate and Indian plate दोनों जब लाटो नामक स्थान पर जब दो प्लेटों का कोलिजन होता है तो क्या कहते हैं उसको, डिस्ट्रक्टिव प्लेट कहते हैं, विनाशात्मक प्लेट कहते हैं। तो इस तरह से हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो यहां पर यह जो है ऊपर चूंकि अभी भी यह खिसक रही है प्लेट, तो इस तरह से दुर्लभ जो खनिज थे वह इन क्षेत्रों पर मौजूदगी इनकी पाई गई। तो whenever these mineral get discovered the future of Afghanistan will change completely. तो इस तरह से इन खनिजों का अगर खोज हो जाएगा तो ऐसे में अफगानिस्तान सिर्फ युद्ध, आतंकवादियों की भूमि नहीं कहा जाएगा, आतंकवादियों द्वारा प्रताड़ित भूमि के रूप में नहीं जाना जाएगा, बल्कि यहां पर बहुत सारे खनिज भंडार मिलेंगे। But if the this treasure falls into the wrong hand, अगर ये खजाना किसी गलत शक्ति के हाथों में पड़ गया तो स्थितियां और भी भयावह हो सकती हैं। तो अमेरिका इंटर्ड अफगानिस्तान इन 2001, ये तो पता ही होगा आप लोगों को, नाइन बाई इलेवन घटना के बाद पूरी तरह से तालिबान को समाप्त करने के लिए अमेरिका ने, चूंकि उस समय उनको लग रहा था कि अलकायदा संगठन और ये तालिबान मिलकर के ऐसा घटना किए थे, ऐसे में अफगानिस्तान पे वह 18 वर्षों तक वहां पर अपने अधिकार जमाए रखे, लेकिन फिर भी तालिबान को पूरी तरह से नेस्त नाबूद नहीं कर पाया अमेरिका। तो इस तरह से कह सकते हैं कि अफगानिस्तान में इसके बहाने वह इन खनिजों पर भी अपनी नजर गड़ाए हुए है। तो after this the American Geological Society began to investigate the mineral present in Afghanistan. तो अमेरिका की जो जियोलॉजिकल सोसाइटी है उसने अफगानिस्तान में खनिजों के जांच शुरू की है। तो इन 2006 American researchers carried out aerial mission using magnetic gravitational and hyperspectral survey. इसका हवाई मिशन द्वारा भी सर्वे किया गया। और mineral found in Afghanistan include iron, copper, cobalt, gold, in addition to the industrially Important lithium and niobium, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यही कारण है कि चीन इसकी ओर आकर्षित हो रहा है। तो अफगानिस्तान में पाए जाने वाले यह सब खनिज हैं। Lithium is in high demand among all the mineral present in Afghanistan, which is why Afghanistan is also called Saudi Arabia of lithium. इसे कहा जा रहा है, सऊदी अरब भी कहा जा रहा है लिथियम का अफगानिस्तान को। Actually lithium is used in the batteries of laptop and mobile computers. तो वहां पर भी वह अमेरिका कर रहा है सऊदी अरब में, तो इसलिए उसने सऊदी अरब से इसकी तुलना की है। तो niobium is also found in war torn Afghanistan. तो ये जो नियोबियम है खनिज, यह भी युद्ध की मार झेल रहे अफगानिस्तान में पाया जाता है। It is a soft metal used to make super conducting steel, या सुपर कंडक्टिंग स्टील बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो अमेरिका यहां रह ही रहा है, ऐसे में चीन की भी एंट्री यहां पर हो गई है। तो यही वजह है कि चीन ने अफगानिस्तान में अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए 62 बिलियन डॉलर वाले बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो प्रोजेक्ट है, इसके हिस्से के रूप में सीपीसी चीन पाकिस्तान कॉरिडोर को अफगानिस्तान तक एक्सपैंड करने के अपने प्रयासों को तेज कर दिया है। तो इस तरह से चीन भी अफगानिस्तान पर नजर बनाए हुए है। आइए थोड़ा मानचित्र में देख लेते हैं। तो यह हमारे देश, यह भारत है हमारा, देखिए यहां तक इसको, ये भारत को स्पर्श करता है, पाकिस्तान को भी करता है। तो यहां पर काबुल, कुंभा जिसे कहते हैं, हेलमंद, ये सब नदियां भी बहती हैं। याद रखेंगे इसकी कैपिटल काबुल है, which is situated on the bank of Kumbha river. इस तरह से यह मानचित्र में देख रहे हैं, पाकिस्तान को, ईरान को भी स्पर्श कर रहा है, तुर्कमेनिस्तान को भी कर रहा है, उज्बेकिस्तान को भी कर रहा है, तजाकिस्तान को भी कर रहा है। इनकी कैपिटल्स भी याद रखिए। देखिए यहां से थोड़ा सा चीन को भी अटैच कर रहा है, तो तजाकिस्तान की दुशांबे, उज्बेकिस्तान की ताशकंद, तुर्कमेनिस्तान की अश्खाबाद और ईरान की तेहरान, पाकिस्तान की इस्लामाबाद कैपिटल है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, what is Myanmar military's four cut strategy. तो यह म्यांमार की फोर कट रणनीति क्या है? तो the Myanmar military also known as, इसको जो है याद रखिएगा तातमाडा भी कहते हैं वहां की जो म्यांमार मिलिट्री को। तो known as the Tatmadaw appears to have return to its four cut strategy in a bid to stamp out resistance to its rule after seizing power from the elected government in a coup on February first. तो एक फरवरी को तख्ता पलट में निर्वाचित सरकार से सत्ता हथियाने के बाद म्यांमार की सेना, जिसे तातमाडा के नाम से जाना जाता है, अपने शासन के प्रतिरोध पर मोहर लगाने के लिए फिर से अपनी फोर कट स्ट्रेटजी में लौट आई है। यह जो है, तो अब यहां पर आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये फोर कट स्ट्रेटजी है क्या।
तो यह जो है म्यांमार में सुरक्षा और संघर्ष पर केंद्रित एक स्वतंत्र जो शोधकर्ता, उनका नाम है Kim Jolliffe, an independent researcher focused on security and conflict in Myanmar, says the four cuts strategy was first developed in 1960s when the Tatmadaw was struggling to fight the Communist Party of Burma and the Karen National Union, Myanmar's oldest ethnic armed group. तो इस तरह से 1960 के दशक में यह विकसित की गई थी, जब तातमाडा बर्मा की कम्युनिस्ट पार्टी और म्यांमार के सबसे पुराने जातीय सशस्त्र समूह कारेन नेशनल यूनियन से लड़ने के लिए संघर्ष कर रहे थे। तो at the time it was particularly used in the Irrawaddy delta region. वहां पर नदियां बहती हैं, इरावदी, चिंदविन, सित्तांग, यह महत्वपूर्ण नदियां याद रखिएगा। इरावदी, चिंदविन वहां की महत्वपूर्ण नदियां हैं, यह भी ध्यान रखेंगे, म्यांमार में बहती हैं। और उस तरह इरावदी डेल्टा और बोगोयोमा पर्वत, वहां पर होक्का बराजी माउंटेन है, सारामती माउंटेन जो नागालैंड और भारत, जो भारत और म्यांमार की सीमा पर सारामती जो कि नागालैंड में है, वह म्यांमार में भी आता है, अभी मैप में आपको बताएंगे। तो कारेन ह्यूमन राइट ग्रुप के नाव हुटू टू ऑफ हुटू हु के अनुसार, सॉरी, अकॉर्डिंग टू यानी कारेन ह्यूमन राइट ग्रुप के नाव हुट हु के तहत जो है अनुसार केएन नियंत्रण के तहत क्षेत्रों में तातमाडा के फोर कट के उपयोग ने हर उस व्यक्ति और गांव को लक्षित किया जिसके बारे में उन्होंने सोचा था कि केएनयू के साथ संबंध होंगे। तो इस तरह से 2011 में the Myanmar military has used four cut in Kachin state में भी उसने यूज किया after a ceasefire in 2011 between the Tatmadaw and the Kachin Independence Organization. तो यह भी काफी महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। और यह म्यांमार है, देख रहे हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजर रही है। इधर आपका भारत है जो कि अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम की सीमा स्पर्श करती है। इधर थाईलैंड कर ही रहा है और यह लाओस कर रहा है, इधर चीन करता ही है इसको। तो यह सब ध्यान रखेंगे। और इसकी कैपिटल है न्यायपीडा। ये देख रहे हैं ना, इरावदी नदी बह रही है कि नहीं, यहीं चिंदविन भी बहती है, सालवीन नदी भी यहीं बहती है। याद रखना, होक्का बराजी यह माउंटेन है, ये हाईएस्ट पीक ऑफ म्यांमार है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में, the 10 countries of the world where most forest are found, यानी दुनिया के वो 10 देश जहां पर सबसे ज्यादा जंगल हैं। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि forest are very important to the our earth, यानी forest clean the air, clean the drinking water, prevent soil erosion and the same time are a big protection against climate change. तो यह बहुत ही लाभदायक है हमारे वातावरण, हमारे पृथ्वी की सुरक्षा करते हैं, हमारे प्रकृति की सुरक्षा करते हैं, वर्षा लाने में भी योगदान करते हैं और कह सकते हैं वातावरण को शुद्ध रखने का भी योगदान करते हैं। तो इस लिस्ट में नंबर एक पे रूस है, विश्व का सबसे अधिक क्षेत्रफल 815 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र में फैला हुआ है, यानी दुनिया के पांचवें हिस्से का जंगल रूस में ही है। इस तरह से यानी कह सकते हैं कि 45 फीसदी हिस्सा जंगलों का था, यानी देश के कुल क्षेत्रफल में। दूसरे नंबर पे ब्राजील आता है और तीसरे नंबर पर यहां पर देख रहे हैं ना कनाडा है। कनाडा और रूस, इन सब के जो जंगल हैं यहां पर टेम्परेट टेम्परेट जो है कह सकते हैं वनस्पतियां पाई जाती हैं, शीतोष्ण कटिबंधीय वनस्पतियां। तो यहाँ के जंगल इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे माने जाते हैं। यहाँ कोनीफेरस फॉरेस्ट पाया जाता है, कोणधारी वन पाए जाते हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से, और कनाडा के बाद चौथे नंबर पर अमेरिका है और पांचवें नंबर पर यहाँ पर देख सकते हैं चीन है और कांगो जो है ध्यान रखेंगे, कांगो यह छठवें नंबर पर है, दुनिया का दूसरा फेफड़ा। जैसे ब्राजील देखिए, यहां पर आपने देखा होगा दूसरे नंबर पे ब्राजील है, तीसरे नंबर पे कनाडा बताया। तो ब्राजील का जो अमेजन वर्षा वन है उसको भी विश्व का फेफड़ा कहा जाता है। और दूसरा फेफड़ा लंग्स ऑफ द वर्ल्ड किसे कहते हैं? कांगो का। कांगो के भी घने जंगल, यह लेकिन विषुवत रेखीय वर्षा वन के जंगल हैं यहाँ के, ब्राजील के, ये भी ध्यान देंगे। हालांकि कांगो में यह लगातार कम हो रहे हैं। और फिर इंडोनेशिया आठवां देश है, सबसे अधिक जंगल फैले हुए हैं। और नौवें स्थान पर पेरू देश है, यह दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट में है। और दसवें स्थान पर अपना भारत है, बहत्तर मिलियन हेक्टेयर हिस्से में जंगल फैले हुए हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरा हमने इसमें यह जो यहाँ पर कौन-कौन सी वनस्पतियां पाई जाती हैं, जैसे मैंने बताया ना यूरोप में देखेंगे तो वहाँ टेम्परेट, तो यहाँ पर देख रहे हैं fir, ash, walnut, pines, larch, ये सब पाया जाता है। और विषुवत रेखीय क्षेत्र पे यहाँ पर देखिए अलग पाई जा रही हुई वनस्पतियां, तो ये आर्थिक दृष्टिकोण से उतनी महत्वपूर्ण नहीं होती हैं वनस्पतियां, लेकिन ये जो है ये बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों important scheme, commission and committees में। तो आज हम बात करेंगे बलवंत राय मेहता कमेटी की। तो एक तरह से देखा जाए तो पंचायती राज का शिल्पकार इन्हें कहा जाता है। पंचायती राज सिस्टम स्टार्ट हुआ था तो इन्हीं की संस्तुति पर। तो 1952 में कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आया, फिर 1953 में नेशनल एक्सटेंशन सर्विस आया। तो इसको जो है इस पर पूरी जांच करके उन्होंने पंचायती राज सिस्टम को उन्नीस में जो है इसकी बलवंत राय मेहता कमेटी का गठन किया गया और इस पर विचार करके उन्होंने कहा कि पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया जाना चाहिए और उन्होंने थ्री टीयर व्यवस्था दी, यानी village level, block level and district level, जो कि आज भी कायम है। फिर अशोक मेहता कमेटी आई 1977, इट इज आल्सो कह सकते हैं रिलेटेड टू पंचायती राज सिस्टम। उन्होंने थ्री टीयर की जगह इन्होंने कहा कि इसको टू टीयर किया जाए, लेकिन बाद में इसे निरस्त कर दिया गया। काका कालेलकर जो समिति है यह फर्स्ट बैकवर्ड क्लासेस कमीशन है, यानी प्रथम पिछड़ा वर्ग कमीशन जो है उन्नीस सौ तिरपन में ही गठित किया गया था। फिर 1979 में इस यह फिर से मूर्त रूप लेने लगा। बीपी मंडल साहब आए, मंडल कमीशन आया, 27% रिजर्वेशन अदर बैकवर्ड क्लास के, यानी सेकंड बैकवर्ड क्लासेस कमीशन जो है 1979 में आया। और 1983 में सरकारिया कमीशन आया, सरकारिया आयोग का गठन किया या सरकारिया समिति भी कहते हैं। यह केंद्र और राज्य के संबंधों पर एग्जामिन करती है। अब बढ़ते हैं बॉलीवुड एक्टर Dilip Kumar, जिन्हें ट्रेजेडी किंग कहा जाता है, पास्ड अवे। अट्ठानवे वर्ष की अवस्था में उनका निधन हो गया है। कई दिनों से बीमार चल रहे थे। तो इस तरह से इनका जन्म 11 दिसंबर 1922 को पाकिस्तान के पेशावर शहर में हुआ था। उनके बचपन का नाम मोहम्मद यूसुफ खान था, यह भी याद रखेंगे। और इनके पिता लाला गुलाम सरवर थे। 1944 में इनकी फिल्म आई थी ज्वार भाटा, यानी he started his career in 1944 with the film Jwar Bhata. हालांकि बहुत अच्छा नहीं कर सकी, लेकिन कुछ दिन बाद ही इसके बाद अंदाज फिल्म में काम किया, सक्सेसफुल फिल्म रही वो अंदाज। फिर people use to call him tragedy king, इनको ट्रेजेडी किंग कहा जाता था। तो जोगन, दीदार व दाग जैसी फिल्मों के बाद से ही लोग इन्हें ट्रेजेडी किंग कहने लगे। फिर Dilip Kumar को 1991 में देश का तीसरा सर्वोच्च सम्मान पद्म भूषण, यानी भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, इन्हें पद्म भूषण दिया गया। फिर 1993 में इनको life Filmfare life time achievement award, और सबसे ज्यादा फिल्म फेयर अवार्ड 8 बार इन्होंने प्राप्त किया था। और 1994 में दादा साहब फाल्के अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया गया। और 1998 में पाकिस्तान का सर्वोच्च सम्मान निशाने पाकिस्तान से भी सम्मानित किया गया। बड़ा विरोध इनका हुआ था, तो उस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, तो उन्होंने कहा इस सम्मान को वापस नहीं करना है। फिर 2015 में इन्हें पद्म विभूषण भी मिला था। अब बढ़ते हैं Nitin Gadkari, appointed brand ambassador of Khadi Prakritik paint.
यह जो है अपने को खुद ही घोषित किए हैं, परिवहन मंत्री भी हैं, मीडियम एमएसएमई मंत्री भी हैं। Nitin Gadkari ने खुद को खादी प्राकृतिक पेंट का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। उन्होंने कहा है इससे अर्थव्यवस्था को और सशक्त बनाने में महत्वपूर्ण साबित होगा। जयपुर में खादी प्राकृतिक पेंट की नई स्वचालित निर्माण इकाई का ऑनलाइन इन्होंने इनॉग्रेशन किया। और दोस्तों यह paint, this is the first paint manufacturing plant in the country to be made from cow dung. यह गाय के गोबर से बनाया जाने वाला देश का पहला प्राकृतिक पेंट, खादी प्राकृतिक पेंट होगा, ये ध्यान रखेंगे। और the new plant has been set up in premises of Kumarappa National Handmade Paper Institute Jaipur में इसको स्थापित किया गया है। और वर्तमान में प्राकृतिक पेंट का दैनिक उत्पादन 500 लीटर है, जिसे बढ़ाकर प्रतिदिन 1000 लीटर किया जाएगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों पुस्तकें और पुरस्कारों में। आज हमने खिलाड़ियों की प्रसिद्ध पुस्तकों को लिया है, यहां से भी प्रश्न आ जाते हैं। तो सनी डे सुनील गावस्कर महान खिलाड़ी हुआ करते थे, अब रिटायर हो गए हैं, अब कमेंट्री करते हैं। आइडियल्स सुनील गावस्कर की ही पुस्तक है। गोल्डन गर्ल पीटी उषा, इन्हें उड़न परी भी कहा जाता है। A touch of tennis Nirmal Shekhar की पुस्तक है। My cricketing years Ajit Wadekar, one more over E M Prasanna की बुक है। गोल्डन हैट्रिक बलबीर सिंह की बुक है। और सैंडी स्टॉर्म्स संदीप पाटिल की बुक है। A shot at history Abhinav Bindra की बुक है। 2008 के बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। और test of my life Yuvraj Singh की। अनब्रेकेबल एमसी मेरी कॉम जो कि इस बार की ध्वजवाहक हैं फीमेल में। और अजहर हर्ष भोगले की बुक है। वन डे वंडर्स ये भी सुनील गावस्कर की है। My best game of chess Vishwanath Anand की है। और मिरेकुलस सचिन लोकेश थानी की बुक है। The world of Kapil Dev Kapil Dev की ही बुक है। क्रिकेट माई स्टाइल ये भी कपिल देव की है। गोल मेजर ध्यानचंद की है। वाइड एंगल अनिल कुंबले की है। Twenty eight two eighty one and beyond यह वीवीएस लक्ष्मण की पुस्तक है। अब बढ़ते हैं banking and finance related news में। Unorganised sector workers will get cheap loans initiative of SIDBI, यानी सिडबी की पहल, small industry development bank of India की पहल पर क्या होगा, और साथ साथ फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी की मदद से असंगठित क्षेत्र के, के जो कारोबारी हैं उनको सस्ता लोन देने की तैयारी चल रही है। तो small industry development bank of India has taken an initiative in this direction through the use of digital medium and fintech for assessing the quantum of loan, the turnover of those businessman and their day to day business will be analysed. और असंगठित क्षेत्र क्या होता है, यहां पर हमने आपको बता दिया है। The sector which is not registered with the government and whose terms of employment are not fixed is usually treated as unorganized sector. समझ में आई बात? तो इसको यहां पर देखिएगा जरूर। और SIDBI के बारे में जान लीजिए कि 1990 में इसकी स्थापना हुई थी, इसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है, इसके मैनेजिंग डायरेक्टर एस रमन्ना साहब हैं। अब बढ़ते हैं स्पोर्ट न्यूज में। Copa America Cup में ब्राजील 14वीं बार फाइनल में पहुंच गया है और दोस्तों अभी तक यह 9 बार फाइनल जीत चुका है। तो Brazil defeated Peru 1-0 to reach the final of the Copa America Cup. यह बहुत ही महत्वपूर्ण कप माना जाता है और जहां जैसा कि कोलंबिया और अर्जेंटीना के बाद फिर इसे ही यानी अर्जेंटीना और कोलंबिया के पीछे हट जाने के बाद मेजबानी भी ब्राजील ही कर रहा है। तो अब वह इस जीत से एक कदम पीछे है, यह भी ध्यान रखना। अब इससे पहले भी 2019 में भी वह जीत चुका है। अब बढ़ते हैं latest talk about some important fact में। आज हम लोग आर्थिक शब्दावलियों की चर्चा करेंगे। यहां से भी अक्सर प्रश्न आप लोगों के एग्जाम में सीधा-सीधा आ जाता है। तो यह जो है पहला है एस्टेट ड्यूटी क्या होती है, E S T A T, estate duty. तो after the death of a person the tax which is levied on the property at the time of transfer of his termination is called estate duty, याद रखेंगे। फिर एड वेलोरम, वेलोरम क्या होता है? तो such tax levied on goods which is levied on the basis of their quantity and not on the basis of their value is called ad valorem, यह ध्यान रखेंगे। तो यह जो है एन्युटी क्या होता है? तो एन्युटी में होता है एक मुश्त निवेश को निश्चित अंतराल के साथ समान किस्तों में भुगतान करना एन्युटी कहलाता है। इसी तरह से एवरेज कॉस्ट क्या होता है, कहते हैं ना इसकी एवरेज कॉस्ट क्या आई थी, तो the cost per unit involve in the production of a commodity is called average cost. और अनन्य आर्थिक क्षेत्र क्या होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, यानी यह किसी भी देश का अपना ईईजेड होता है जिस पर समुद्री सीमा से समुद्र तट का वह क्षेत्रफल जिसके सभी संसाधनों पर, यानी जितने भी ऑल रिसोर्सेज हैं उस समुद्री क्षेत्र के, उस पर उसका पूरा अधिकार होता है, उसको यूज करने के लिए वह स्वतंत्र होता है। जैसे भारत का ईईजेड 200 नॉटिकल माइल है, याद रखेंगे इसको भी। और अर्थमिति क्या है, यह भी जो है टर्मिनोलॉजी है, इसमें जो है आर्थिक सिद्धांतों का अध्ययन गणितीय व सांख्यिकीय तकनीकों की सहायता से किया जाता है, इसे अर्थमिति कहते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, जो इसमें अगर बात की जाए तो इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी क्या है, औद्योगिक, इसको कह सकते हैं प्रजातांत्रिक औद्योगिक। तो in the management of a corporation Corporation in addition to elected directors, workers, representatives also participate in the decision making process. It is called a democratic industrial system. तो समझ गए होंगे कि किसी निगम के प्रबंधन में चुने हुए निवेशकों के यानी निदेशकों के अलावा श्रमिकों के प्रतिनिधियों की भी निर्णय प्रक्रिया में भागीदारी होने पर इसे प्रजातांत्रिक औद्योगिक व्यवस्था या इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी कहा जाता है। हॉट करेंसी क्या होती है? उष्ण मुद्रा या उसको कहते हैं। तो hot currency is called hot currency whose rate of exchange is likely to fall और is falling. For this reason people are hesitant to accept this currency. यानी उष्ण मुद्रा वह मुद्रा कहलाती है जिसकी विनिमय दर गिरने की संभावना हो या गिर रही हो, इस कारण इस मुद्रा को स्वीकार करने में लोग हिचकते हैं। और सॉफ्ट करेंसी क्या होती है? इसे उदार मुद्रा कहते हैं। It is currency with a widely fluctuating value which reflects a destabilised economic system. यानी व्यापक रूप से उतार चढ़ाव वाली मुद्रा है जो एक अस्थिर आर्थिक प्रणाली को दर्शाती है। तो इस तरह से हमने चर्चा किया आर्थिक शब्दावलियों का। इसी तरह का आप लोग एक बना लीजिए नोट्स और लगभग पांच-पांच आर्थिक शब्दावलियां रोज इसको पढ़िए और याद हो जाएगी, तो इससे आपका एग्जाम में दिक्कत नहीं आएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं आज आप लोगों के जो आप लोगों का सेक्शन है जिसमें लगातार आप लोग बहुत ही सुंदर उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं विवेक यादव, संदीप यादव, रुपिंदर कौर, मधु आशुतोष, रोली सरोज, ताइम मीना, अमरजीत सिंह बल्लू, एकता, साहिल शर्मा, आरटी शर्मा, मिली, ज्योति गर्ग, अंकिता राठौर, रितेश पांडे, सूरज उपाध्याय, विनोद जायसवाल, रेणु बाला, एंजिला, मोहम्मद हसन, नाइम अंसारी, अनु धामा, नीतीश, साई तेजा डुग्गी, पूर्णिमा जायसवाल, शशांक त्रिपाठी। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। कुछ लोगों ने प्रश्न भी किए हैं, थोड़ा सा जल्दी जल्दी मैं बताता हूं। जैसे S C S T basic difference क्या है, देखिए जैसे कि हम लोग ग्रुप में बात करते हैं, सबसे ऊपर क्या होता है जनरल, फिर ओबीसी रखा गया है, फिर एससी रखा गया है, फिर एसटी। तो एक तरह से देखा जाए तो अभी जो है आर्थिक सामाजिक रूप से सबसे अधिक उत्थान की अगर बात किया जाए तो आरक्षण की व्यवस्था उन्हीं को मिल रही है जो लोग अभी पिछड़े हैं। तो जैसे इसमें जो वनवासी लोग हैं, आदिवासी समूह भी सबसे पिछड़ा माना जाता है, तो यही कारण है कि सबसे निचले क्रम में एसटी को रखा गया है। तो इस तरह से यह क्रम होता है। और क्या है क्वेश्चन, शेड्यूल ट्राइब के बारे में बताई दिया। हाँ, आप कह रहे हैं शक्तियां अगर विनाश, देखिए वनों को आज क्या है आदिम काल से चला आ रहा है, तो उनके प्रकृति को अगर हम नहीं डिस्टर्ब करें तो वहां पर कोई ऐसी दिक्कत नहीं होगी, उतना जंगल वो लोग फिर से उगा लेते हैं। तो वह जो है एकदम बैलेंस रखते थे, वो तो हम लोगों ने हस्तक्षेप कर दिया तब यह समस्या हो रही है विनाश की, जंगल में आग की।
हालांकि यह भी कारण माना जाता है, लेकिन यह जो है प्रकृति में रहते हैं, प्रकृति से इनका अपना एक अनूठा व्यवहार है, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, तो ऐसे में उतना नुकसान नहीं होता है। क्योंकि अगर पिछले पुराने पुरातन काल से देखा जाए तो इस तरह की समस्याएं नहीं थी, यह अब देखने को मिल रही हैं। अब आते हैं आप लोगों के सेक्शन में। आज पहला क्वेश्चन है, from which Indian state has the project name bamboo oasis on dry land area been launch by Khadi and Village Industry Commission? कहां लॉन्च किया गया? Gujarat, Rajasthan, Haryana, Punjab. And next question है, the military of four cut रणनीति निम्नलिखित में से किस देश की सेना की है? तो यह जो है रूस की है, नाइजीरिया की, चीन की या म्यांमार की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has largest forest area in the world? रूस, ब्राजील, चीन, भारत। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sarkaria committees related to centre and state relation, fundamental duty, fundamental right या सिटीजनशिप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following award has not been won by the film actor Dilip Kumar? Padma Vibhushan, Padma Bhushan, Padmashri, Nishan Pakistan. And next question है, who has been appointed as the brand ambassador of Khadi natural paints? Piyush Goyal, Nitin Gadkari, Prakash Javadekar, Anurag Thakur. निम्नलिखित में से which famous sport person has written the book Unbreakable? यानी अनब्रेकेबल पुस्तक किस चर्चित खिलाड़ी ने लिखी है? MC Mary Kom, Yuvraj Singh, Saina Nehwal, Abhinav Bindra. And next question है, where are the headquarters of the small industry development bank of India? यानी SIDBI का हेडक्वार्टर कहाँ है? Mumbai, Delhi, Lucknow and Chandigarh. And next question है, which country has recently entered the final of Copa America football for the fourteen time? चौदहवीं बार प्रवेश किया है फाइनल में। अर्जेंटीना, ब्राजील, पेरू या चिली। एंड लास्ट क्वेश्चन है, how many nautical miles is the exclusive economic zone of India? यानी भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र कितना समुद्री मील है? सौ नॉटिकल माइल है, डेढ़ सौ या टू हंड्रेड या टू फिफ्टी नॉटिकल माइल। तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आज कुछ लोगों के प्रश्न गलत थे, लेकिन आपको पता है कि मैं आप लोगों का नाम नहीं लेता हूं, उसको जरूर ठीक कर लीजिएगा। ठीक से सुनिएगा न्यूज तो अपने आप ठीक कर लेंगे। और आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। आगे की जो भी योजनाएं स्टार्ट करेंगे, जो भी क्लासेस होगी, वह सब आपको जैसे पता चल जाए। इस तरह से जरूर बेल आइकॉन दबाएं। Thank you दोस्तों।